सुप्रीम कोर्ट राम सेतु को राष्ट्रीय धरोहर घोषित करने के लिए सरकार को निर्देश देने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई के लिए तैयार हो गई है। ये याचिका भाजपा के पूर्व सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने दायर की है। स्वामी ने कहा कि सरकार ने अभी तक इस मामले पर कोई फैसला नहीं लिया है। वो नौ साल से इसे टाल रही है। सीजेआई डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस पीएस नरसिम्हा और जेबी पारदीवाला की बेंच ने कहा कि हम इस पर जल्द सुनवाई करेंगे। इससे पहले 19 जनवरी को सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को दिए हलफनामे में कहा था कि राम सेतु को राष्ट्रीय धरोहर घोषित करने की प्रक्रिया पर संस्कृति मंत्रालय काम कर रहा है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने पिछले साल 22 दिसंबर को राज्यसभा में कहा था कि भारतीय सैटेलाइट्स को राम सेतु की उत्पत्ति से जुड़ा कोई सबूत नहीं मिला है। जितेंद्र ने कहा था, भारतीय सैटेलाइट्स ने राम सेतु की हाई रेजोल्यूशन तस्वीरें ली हैं, हालांकि इनसे कोई पुख्ता सबूत नहीं मिले हैं। भारत के रामेश्वरम और श्रीलंका के मन्नार द्वीप के बीच चूने की उथली चट्टानों की चेन है। इसे भारत में राम सेतु और दुनिया भर में एडम्स ब्रिज के नाम से जाना जाता है। इस पुल की लंबाई लगभग 30 मील है। ये पुल मन्नार की खाड़ी और पाक जल डमरू मध्य को एक दूसरे से अलग करता है। इस इलाके में समुद्र बेहद उथला है, जिससे यहाँ बड़ी नावें और जहाज चलाने में खासी दिक्कत आती है। कहा जाता है कि 15वीं शताब्दी तक इस ढांचे पर चलकर रामेश्वरम से मन्नार द्वीप तक जाया जा सकता था, लेकिन तूफानों ने यहाँ समुद्र को कुछ गहरा कर दिया, जिसके बाद ये पुल समुद्र में डूब गया। ऐसी ही और खबरों के लिए आप देखते रहिए Jus Hindi और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही आप अपना फीडबैक हमें info at Jus broadcasting dot com पर मेल भेजकर जरूर दें।